गौलियर वेपर मेला प्राधी करण द्वारा संचालित मेला प्रांगण इस्थेत मेरिज गार्डन के सालाना ठेका के लिए मेला प्राधी करण द्वारा निकाली गई निविदाओं में गड़बडी का आरोप लगाते हुए गार्डन संचालकों ने आज मेला प्राधी करण के आफिस पहुँचकर विरोध पर दर्शन किया गार्डन संचालकों और ठेकेदारों का कहना है कि मेला प्राधिकरण ने जो निविदाय निकाली है उनमें कागजी कारवाई में तमाम खामिया है जिनमें की कई एक गार्डन प्रांगण में ना होने के बावजुद उनके नाम से निविदायन निकाली गई है ऐसे में गार्डन संचालकों के सामने दिक्कत यह है कि संचालन गतिविदी के लिए जिस स्थान का ठेका लेना है उस इस्थान के बारे में ही पता नहीं चल पा रहा है इससे निवेदक प्रक्रिया पूरी करने में परिशानी हो रही है और मजबूरन मेला प्राधिकरण के ओफिस आकर अपनी समस्या बतानी पड़ी तो वहीं मेला प्राधिकरण से जोड़े अधिकारियों का कहना है कि गार्डन व्यावसाईय द्वारा जो परिशानिया बताई गई है उन्हें समय रहते दूर करने का प्रयास किया जाएगा आपको बता दें कि गौलीर व्यापर मेला प्राधिकरण द्वारा मेला प्रांगण में आदा दर्जन से अधिक बड़े मेरिज गार्डन संचालित किये जाते हैं जिने हर साल ठेके पर उठाने के लिए मेला प्राधिकरण निविदाय निकालता है मेरा नाम है शिवन नाणा राज-नाढ शरी कांट्राक्टर से खब मैं है जो मेला परादीकरण से जो आमंतरितन निविताय की गाई तो हम लोग ऊसमें भाग लेंगे लेंगे बाई किनी किनी निविताओं में कहीं में नकसा दिया गया है कहीं पर मापदंड आपने वर्ग मीटर एरिया खोला गया है किनी निविदेताओं में वर्ग मीटर एरिया नहीं खोला गया है किसी में नक्सा नहीं खोला गया है तो अगर हमें उसका सही मुल्यांकन करना है तो हम उसका मुल्यांकन करेंगे कैसे बहुत यह जो कागजों की गाडन जो निविददान प्राधी करन की तरफ निकाली गहीं है इस्ताना इस्तानी जगे पर वह गाडन ही नहीं है वह सकता है पूर संचालक द्वारा उन उन तरह नामों में परवर्थित कर दिया गया है तो वह गाडन हमें मौका सकेंगे एसी ही ताजातरीन खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकोन दबाएं